सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे Orient Green Power कंपनी को लेकर। Orient Green Power में आप लोग देखोगे अभी पाँच परसेंट का अपर सर्किट लग चुका है, जबकि सुबह स्टॉक ओपन हुआ उन्नीस अस्सी के भाव में, ठीक है। ये इसकी लोअर प्राइस लिमिट थी, क्योंकि कल के दिन आपने देखा होगा जो सेलिंग के लिए ऑर्डर लगे हुए थे वो बहुत ज़्यादा लगे हुए थे, उसी का इफेक्ट हमें स्टॉक के ऊपर सुबह सुबह भी देखने को मिला। लेकिन उसके बाद आप लोग देखोगे इन शेयरों में फिर से वापसी हुई है। ये स्टॉक भी लगभग आप लोग देखोगे पंद्रह परसेंट के करीब जो है अभी टूट चुका था। अगर आज सुबह की करेक्शन इसके अंदर ऐड की जाए तो आपने देखा लगातार तीन लोअर सर्किट स्टॉक में लग चुके थे। तो उसके बाद आप लोग देखोगे पंद्रह परसेंट करेक्शन के बाद स्टॉक में फिर से रिकवरी आना। तो यहाँ पर तेजी के पीछे एक्चुअली में रीजन क्या है वो आपको बताएंगे। साथ में एक और अपडेट सामने आते हुए नजर आई है, वो क्या है कि इसकी जो एएसएम है उसके अंदर हमें बदलाव देखने को मिला है, जो कि आप लोग देखोगे पहले शॉर्ट टर्म की फर्स्ट स्टेज में था, सोलह नवंबर को इसके अंदर एंट्री हुई इसकी एएसएम शॉर्ट टर्म में, और उसके बाद जो स्टॉक है वो इक्कीस तारीख को इससे बाहर आया और लॉन्ग टर्म एएसएम स्टेज वन में इसे डाल दिया गया है। और लॉन्ग टर्म में आप लोग देखोगे फोर्थ स्टेज तक जो स्टॉक है वो चला जाता है, शॉर्ट टर्म में तो फिर भी आप लोग देखो दो स्टेज होती है। तो चलिए अब देखते हुए ये तो होगी इसकी एएसएम को लेकर अपडेट। अब आती है बात स्टॉक में रैली के पीछे का रीजन क्या है। हाई वॉल्यूम आप लोग देखोगे छः करोड़ उन्नीस लाख के करीब हाई वॉल्यूम स्टॉक में आई है। यही सबसे बड़ा कारण है स्टॉक में तेजी का। और इसके साथ साथ आप लोग देखोगे जो पावर सेक्टर की स्मॉल कैप या मिड कैप कंपनियां थी जिनके अंदर पीछे लगातार करेक्शन, जी हाँ लगातार करेक्शन, जैसे कि आप लोग नंबर वाइज नोट करके चलिए, सुजलॉन एनर्जी है पंद्रह से बीस परसेंट स्टॉक टूटा, ठीक है। दूसरा आर पावर, ये स्टॉक भी ऊपर के भाव से टूटा, लेकिन कितना टूटा वो मेरे को ध्यान नहीं। उसके बाद जेपी पावर है, जेपी पावर भी पंद्रह परसेंट के करीब टूटा, ठीक है। आर टेन पावर भी आप लोग देखोगे भी पंद्रह से बीस परसेंट के करीब टूटते हुए नजर आया। और आज के दिन आप लोग देखोगे इन शेयरों में फिर से वापसी हो चुकी है, फिर से जो रैली है वो सभी स्टॉक्स में हमें देखने को मिली है। और यही एक कारण रहा है कि Orient Green Power भी पंद्रह परसेंट क्रैक होने से, क्रैश होने के बाद आप लोग देखोगे फिर से रिकवरी के रास्ते पर आया है। क्या ये स्टॉक यहाँ से फिर से एक अच्छी खासी रैली आपको दिखा पाएगा या फिर नहीं, तो चलिए देखते हैं डिटेल में। और वैसे भी जिन्होंने भी नीचे के भाव से स्टॉक में आज पैसा लगाया है, एलसी लिमिट से पैसा लगाया है, उन्हें जो है अभी दस परसेंट के करीब यहाँ पर प्रॉफिट्स हुए हैं। लेकिन वहाँ पर पैसा किसने लगाया, रिटेल निवेशक ने पैसा नहीं लगाया अभी गिरावट में, गिरावट में पैसा लगाया है बड़े निवेशकों ने, जिसके चलते स्टॉक में ये अपर सर्किट आया है, ठीक है। तो उन्होंने दस परसेंट यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट बना लिया है। और अगर स्टॉक कल के दिन भी पाँच परसेंट भाग गया तो पंद्रह परसेंट उनका दो दिन में हो गया और ऊपर के भाव से वो निकल भी सकते, कुछ भी नहीं कह सकते भी उनके बारे में, ठीक है। ऑपरेटर्स का किसी को नहीं पता है कहाँ पर एग्जिट ले ले और कहाँ पर एंट्री ले ले, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं अभी इसका चार्ट वगैरह। चार्ट से पहले देखेंगे जो डीले होते हुए नजर आए आज के दिन, जो डील्स हुई ना, बल्क डील, लार्ज डील्स, वो।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी एक आध डील नहीं हुई Orient Green Power के अंदर, ये बहुत सारी डीलें हुई और जिस रेट में हुई है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस यानी आज के दिन ये आप लोग देखोगे उन्नीस नब्बे, उन्नीस पिचानवे, उन्नीस नब्बे, उन्नीस पिचानवे, यानी कि जब इस स्टॉक में एलसी लगा हुआ था वहाँ पर जोरदार बाइंग्स आते हुए नजर आई है। देख सकते हो तीस लाख क्वांटिटी यहाँ पर देखोगे उन्नीस नब्बे के भाव में, यहाँ पर पाँच लाख अठहत्तर हज़ार, चार लाख ग्यारह हज़ार, दो लाख बारह हज़ार, दो लाख पाँच हज़ार, चार लाख उनतीस हज़ार। अगर ऐसे ऐसे आप लोग देखोगे फिर उनतालीस लाख के करीब, उनतालीस लाख छब्बीस हज़ार उन्नीस अस्सी के भाव में जब इसमें एलसी लगा हुआ था, तो नीचे के भाव में ज़बरदस्त माल सुबह सुबह उठाया, जिसकी वजह से आप लोग देखोगे ये स्टॉक में अपर सर्किट लगा है। और यहाँ पर देख सकते हो अभी Orient Green Power कंपनी है जहाँ पर लार्ज डीले होते हुए नजर आई है और यही एक सबसे बड़ा कारण है। अब अगर ऊपर के भाव से आहिस्ता आहिस्ता ये निकाल भी देंगे ना भाई तो भी इनको ज़बरदस्त प्रॉफिट हो चुका है। अभी आज के इंट्राडे में भी आप लोग देखो जमकर प्रॉफिट कंपनी के अंदर से इन्होंने बनाया है। यानी कि सीधे अगर बात करें तो बड़े जो निवेशक है वो रिटेल निवेशकों की भावनाओं के साथ यहाँ पर खेल रहे हैं, गिरावट में माल उठा दे रहे हैं और ऊपर में आहिस्ता आहिस्ता बेच दे रहे हैं। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये ऑपरेटर गेम है जिसकी वजह से स्टॉक में फिर से रिकवरी आई है। ठीक है, तो चलिए एक बार देख लेते हैं अभी इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी स्टॉक लगभग 25 के आसपास ऊपर में पहुंचा हुआ था, चौबीस साढ़े चौबीस के आसपास। वहां से देखो भाई सपोर्ट क्या बना हुआ था, लगभग बीस पिचानवे के आसपास का सपोर्ट था। लेकिन स्टॉक आज ओपन हुआ एलसी के साथ। ठीक है, एलसी के बाद जो नीचे में सपोर्ट था हमारा वो क्या था, उन्नीस पच्चीस का, जो इसका आप लोग देखोगे हंड्रेड ई एम ए था। ठीक है, हंड्रेड ई एम ए जहाँ पर था वो उन्नीस अस्सी, उन्नीस पच्चीस के आसपास। वहाँ से आप लोग देखोगे स्टॉक ने फिर से एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई है। यहाँ से फिर से जो बायर्स है वो एक्टिव हुए हैं, बहुत अच्छी बात है। अभी रैली स्टॉक में बनी है तो अभी के टाइम जो सपोर्ट आपको पकड़ के चलना चाहिए बीस रुपये पिचानवे पैसे का। ठीक है, बीस पिचानवे का सपोर्ट पकड़िए। अगर स्टॉक जैसे जैसे अप जाए, अपर सर्किट लगाए, तो उसी प्रकार से आपको जो है अभी अपना एक कदम आगे बढ़ा देना है एसएल का, स्टॉप लॉस का या फिर नीचे में सपोर्ट का। ठीक है, तो इस प्रकार आपको जो है अभी स्टॉक के साथ आगे चलना है ताकि आप लोग जो है अभी टाइम रहते स्टॉक से एग्जिट हो जाओ, ताकि आपको लॉस वगैरह ना हो स्टॉक के अंदर। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.